नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे मीठापुर बस स्टैंड को लेकर। बिहार की राजधानी पटना का बस स्टैंड 15 जुलाई को मीठापुर से हटकर बैरिया में शिफ्ट हो जाएगा। नए बस अड्डे का नाम पाटलिपुत्र अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल होगा। ऐसे में पटना वालों के जहन में सवाल है कि मीठापुर में बस अड्डे वाली जगह खाली होने पर वहाँ क्या होगा। आपके मन में उठ रहे सवाल का जवाब यह है कि मीठापुर बस अड्डे की ज़मीन पर बिहार सरकार एजुकेशन हब बनाने की उपयोग करेगी। योजना के मुताबिक मीठापुर बस स्टैंड की जमीन पर पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग तैयार होगी। पटना जिला प्रशासन ने बस स्टैंड की आठ एकड़ जमीन को पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी को आवंटित कर दिया है। फिलहाल Pataliputra university college of commerce के पास तैयार नई बिल्डिंग में चल रही है। मौजूदा ऑफिस छोटा होने के चलते यूनिवर्सिटी लगातार बड़ी बिल्डिंग की डिमांड कर रहा है। फिलहाल पाटलिपुत्र अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल में नौ एकड़ जमीन है। इस लिहाज से मीठापुर बस स्टैंड यहाँ शिफ्ट होने के बाद यहाँ जगह नहीं बचेगी। जिला प्रशासन की तैयारी है कि बैरिया में और भी जमीन का अधिग्रहण किया जाए और यहीं पर बांकीपुर बस स्टैंड को भी शिफ्ट किया जाए। हालांकि इसे पूरा होने में अभी वक्त लगेगा। दोनों बस अड्डे शहर के बाहर बैरिया में शिफ्ट हो जाने से पटना शहर को जाम से मुक्ति दिलाने में काफ़ी हद तक मदद मिलेगी। जिला प्रशासन के अधिकारियों ने बताया कि बैरिया में कुल 25 एकड़ जमीन अधिग्रहण की योजना है। इसमें पहले चरण में 15 एकड़ और दूसरे चरण में 10 एकड़ जमीन शामिल है। नए बस टर्मिनल से फिलहाल जहानाबाद और गया के लिए बस का परिचालन शुरू हो गया है। 15 जून से नालंदा, नवादा, शेखपुरा और जमुई जिले की बसों का परिचालन शुरू होगा। शेष जिलों और दूसरे राज्यों की बसों का परिचालन 15 जुलाई से शुरू होगा। इधर आनंद किशोर ने कहा कि अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल पटना से गत वर्ष यानी कि 2020 से बसों का परिचालन किया जा रहा है, लेकिन वर्तमान में कुछ जिलों के ही बसों का संचालन किया जा रहा है। प्रधान सचिव ने कहा कि मीठापुर बस स्टैंड को 15 जुलाई तक पूरी तरह से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल बैरिया में शिफ्ट कर दिया जाएगा और 15 जुलाई से मीठापुर की सभी बसें पाटलिपुत्र बस टर्मिनल से ही संचालित की जाएंगी। उन्होंने पथ निर्माण विभाग के कार्यपालक अभियंता को निर्देश देते हुए कहा कि 15 जुलाई से पूर्व जीरो माइल से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल के संपर्क पथ के चौड़ीकरण का कार्य पूर्ण कर लें और बस टर्मिनल के निकट पुलिया का निर्माण 20 जून तक के लिए कर लें। प्रधान सचिव ने आगामी बारिश के मौसम को ध्यान में रखते हुए बुडको के प्रबंध निदेशक को कहा कि वे काम निर्बाध रूप से करने के लिए वहां पर ट्रॉली माउंटेन पंप की सुविधा सुनिश्चित करें ताकि बारिश के काम न रुके। मीठापुर बस स्टैंड को शिफ्ट करने के बाद से पटना जंक्शन से बस पकड़ने वाले लोगों को थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि अब इसकी दूरी ज़्यादा हो गई है। ऐसे में पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन हो या फिर पटना जंक्शन, इन दोनों ही स्टेशनों से यात्रा करने के बाद अगर बस की यात्रा करनी है तो उन्हें पाटलिपुत्र बस टर्मिनल जाना होगा, जो कि रेलवे स्टेशन से दूरी पर है। हालांकि जिला प्रशासन इस बात पर भी ध्यान दे रहा है कि इस रूट की सड़कें अच्छी हो, आने जाने वाले लोगों की सुविधा मिले, खासकर बरसात के दिनों में किसी तरह की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। ये थी मीठापुर बस स्टैंड को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।